नमस्कार, आप देख रहे हैं India Public Khabar और मैं हूं आपके साथ आकांक्षा। उत्तर प्रदेश की नौ विधानसभा सीटों पर हुए उपचुनाव के नतीजे सामने आने के साथ ही UP के सियासी समीकरणों में बड़ा बदलाव देखने को मिला है। एक तरफ लोकसभा चुनाव में जीत का झंडा लहराने के बाद से अति आत्मविश्वास में आई samajwadi party को सिर्फ दो सीटों पर जीत मिली, तो वहीं इसी लोकसभा चुनाव में अयोध्या के साथ साथ कई सीटों पर एकदम चौंका देने वाली हार का स्वाद चखने के बाद इन उपचुनावों को अपनी साख का चुनाव मानकर मैदान में उतरी BJP खुद छह सीटें और अपनी सहयोगी आरएलडी की जीती हुई एक सीट के साथ एक बार फिर कमबैक कर चुकी है। हालांकि अखिलेश यादव की samajwadi party की हार के साथ साथ दो और ऐसी बड़ी सियासी पार्टियां भी हैं जिनको मिली हार की चर्चा इस वक्त हर ओर हो रही है, और वो है नगीना सांसद Chandra Shekhar Azad और बसपा सुप्रीमो Mayawati. बता दें कि उत्तर प्रदेश विधानसभा उपचुनाव में सबसे बड़ा झटका बसपा को लगा है। सूबे की नौ सीटों में से छह सीट पर बसपा प्रत्याशियों की जमानत जब्त हो गई। यही नहीं, पश्चिमी UP की सीटों पर बसपा से ज्यादा Chandra Shekhar Azad की पार्टी के उम्मीदवारों को वोट मिले हैं। नौ विधानसभा सीटों पर हुए उपचुनाव के नतीजों में नगीना सांसद Chandra Shekhar Azad की आजाद समाज पार्टी भले ही सीट न जीती हो, लेकिन पार्टी प्रत्याशियों का प्रदर्शन बेहतर रहा है। उपचुनाव में पार्टी ने आठ सीटों पर ही प्रत्याशी उतारे थे। इन आठ सीटों में से पांच सीटों पर आजाद समाज पार्टी के प्रत्याशी चौथे नंबर पर हैं, जबकि कुंदरकी और मीरापुर दो ऐसी सीटें हैं जहां आजाद समाज पार्टी के प्रत्याशी तीसरे नंबर पर रहे और इन दोनों सीटों पर बसपा पांचवें स्थान पर पहुंच गई। एक के बाद एक चुनाव में मिली हार के बाद और खिसकते दलित जनाधार ने बसपा की सियासी टेंशन बढ़ा दी है। ऐसे में बसपा सुप्रीमो Mayawati जल्द ही कुछ अहम कदम उठा सकती हैं, जिसमें संगठन में बड़े फेरबदल और गठबंधन की राह पर लौटने का फैसला हो सकता है। बता दें कि UP उपचुनाव की नौ में से छह सीट BJP और एक सीट आरएलडी और दो सीटें सपा ने जीती हैं। सपा को दो सीटों का नुकसान तो BJP को तीन सीटों का फायदा मिला है। वहीं बसपा के लिए एक भी सीट जीतना दूर की बात रही है और बसपा इस उपचुनाव में 2022 के बराबर वोट भी नहीं पा सकी है। कुंदरकी सीट पर एक हजार निन्यानवे वोट, मीरापुर सीट पर बत्तीस सौ अड़तालीस वोट और सीसामऊ सीट पर चौदह सौ वोट बसपा को मिले हैं। यही नहीं, गाजियाबाद में भी बसपा दस हजार वोटों पर ही सिमट गई है और खैर कटेहरी सीट पर बसपा की जगह सपा ने ले ली है। बता दें कि बसपा का इस तरह का सियासी हश्र मीरापुर, कुंदरकी और सीसामऊ सीटों पर कभी नहीं रहा। पहले कुंदरकी सीट बसपा दो बार जीत चुकी है तो मीरापुर सीट पर भी उसके विधायक रहे हैं। वहीं सीसामऊ सीट पर इतना कम वोट बसपा को कभी नहीं मिला। लेकिन अब उपचुनाव नतीजों से ये बात साफ हो गई है कि बसपा का अपना कोर वोट बैंक जाटव समुदाय भी Mayawati की पकड़ से बाहर निकल रहा है और नए सियासी विकल्प की तलाश में है। और शायद यही वजह है कि उपचुनाव की हार ने बसपा प्रमुख Mayawati को चिंता में डाल दिया है। बसपा सुप्रीमो ने भले ही उपचुनाव ना लड़ने का ऐलान कर दिया हो, लेकिन अपने कोऑर्डिनेटर से फीडबैक लेना शुरू कर दिया है। तमाम मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो बसपा प्रमुख ने उपचुनाव वाली सीटों की जिम्मेदारी संभाल रहे कोऑर्डिनेटर से रिपोर्ट मांगी है। UP से बाहर काम देख रहे सभी कोऑर्डिनेटर्स की बुधवार को एक बैठक बुलाई है। इसके अलावा UP में बसपा के संगठन का जिम्मा संभालने वाले सभी प्रमुख कोऑर्डिनेटर और उनके साथ काम देख रहे पार्टी नेताओं की मीटिंग भी संभावित है। माना जा रहा है कि कई प्रमुख कोऑर्डिनेटर की संगठन से छुट्टी हो सकती है और उनकी जगह पर युवा नेता को लगाया जा सकता है। दरअसल कथित तौर पर बसपा सुप्रीमो Mayawati ने सोमवार से बसपा संगठन में बदलाव का काम शुरू कर दिया है, जिसके चलते झारखंड में पार्टी संगठन का काम देख रहे गया शरण दिनकर को बुलाकर कानपुर की जिम्मेदारी सौंपी गई है। तो वहीं धर्मवीर अशोक को पूर्वांचल से हटाकर बुंदेलखंड में लगाया गया है। ऐसे ही कई नेताओं को उनके मंडल से हटाकर अलग-अलग क्षेत्रों में लगाया गया है। तो वहीं आजाद समाज पार्टी के मुखिया और नगीना सांसद Chandra Shekhar Azad के बढ़ते सियासी आधार को रोकने के लिए अब बसपा सुप्रीमो Mayawati ने कई बड़े अहम कदम उठाने की दिशा में मंथन शुरू कर दिया है, क्योंकि संगठन को मजबूत करने के लिए की गई तमाम कवायदें असर नहीं दिखा पा रही हैं। साथ ही पार्टी के अधिकतर बड़े नेता चुनाव को लेकर ज्यादा एक्टिव नहीं है। कथित तौर पर उनकी भूमिका केवल प्रत्याशियों का चयन करने तक ही सीमित रह गया है। यहां तक कि पार्टी की सदस्यता शुल्क की राशि कम करने का भी कोई ज्यादा फायदा नहीं दिखा है, जिसके बाद माना जा रहा है कि संगठन में बदलाव के बिना बसपा का दोबारा से मजबूती के साथ खड़ा होना काफी मुश्किल है, क्योंकि बसपा का अकेले चुनाव लड़ने का दांव भी उत्तर प्रदेश में लगातार उल्टा पड़ता हुआ देखा जा रहा है। 2022 विधानसभा चुनाव की बात करें तो 2022 में पार्टी को सिर्फ बलिया की रसड़ा विधानसभा सीट पर जीत मिली थी, तो वहीं 2024 के लोकसभा चुनाव में एक भी सीट बसपा के हाथ नहीं लगी और हाल ही में 9 विधानसभा सीटों पर हुए उपचुनावों में बसपा का खाता खुलना भी दूर की बात साबित हुआ है, जिसकी वजह से बसपा का अपना सियासी जनाधार भी खिसक गया है और एक के बाद एक चुनाव में मिल रही हार के चलते पार्टी को किसी दूसरे दल से गठबंधन नहीं करने का अपना फैसला बदलना पड़ सकता है। वहीं गठबंधन से बसपा को भले ही सत्ता हासिल ना हो सके, लेकिन पार्टी के सियासी अस्तित्व को बचाने के लिए सांसद और विधायक जरूर मिल सकते हैं। बता दें कि कथित तौर पर मौजूदा राजनीति में बिना गठबंधन के बसपा का सियासी उभार आसान नहीं है। BJP और सपा जैसी पार्टियां गठबंधन करके राजनीति कर रही हैं, तो बसपा को परहेज नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर बसपा सुप्रीमो Mayawati को अपना जनाधार और बसपा के सियासी अस्तित्व को बचाए रखना है तो गठबंधन की राजनीति पर लौटना पड़ेगा, वरना बचा कुचा वोट भी बसपा के हाथ से खिसक सकता है।
UP उपचुनावों के नतीजों के बाद कथित तौर पर माना यह जा रहा है कि बसपा सुप्रीमो Mayawati अब एकला चलो की राह के बजाय गठबंधन की राह पर लौटने का फैसला कर सकती हैं। दरअसल उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव 2027 में होने हैं, लेकिन उससे पहले 2025 में यानी कि अगले साल ही दिल्ली और बिहार में चुनाव होने हैं। बसपा ने बिहार के 2021 चुनाव में गठबंधन के तहत चुनाव लड़ा था और एक सीट जीतने में कामयाब रही थी। वहीं हाल ही में हुए बिहार उपचुनाव में बसपा ने एक सीट पर काफी अच्छा चुनाव लड़ा है। ऐसे में अगर बसपा को राजनीति में मजबूती से वापसी करनी है तो गठबंधन की राजनीति करनी होगी। तो किसी छोटे दलों के बजाय उन्हें बड़े दलों के साथ मिलकर चुनाव लड़ने की दिशा में बसपा सुप्रीमो Mayawati को कदम उठाना चाहिए, क्योंकि बिहार और UP दोनों ही जगह दो मजबूत गठबंधन है, एनडीए और india alliance. बसपा को इन्हीं दोनों गठबंधन में से किसी गठबंधन के साथ जाने की दिशा में सोचना चाहिए, क्योंकि वोटिंग पैटर्न बता रहे हैं कि मतदाता BJP को सत्ता में बनाए रखने के लिए वोट करते हैं या फिर उसे हटाने के लिए वोट करते हैं। एक और जहां बसपा अपने अस्तित्व को बचाने की लड़ाई लड़ती हुई देखी जा रही है, तो वहीं 2024 के लोकसभा चुनाव के बाद से नगीना सांसद Chandra Shekhar Azad अपनी आजाद समाज पार्टी कांशीराम के संगठन को तेजी से विस्तार करने में जुटे हुए हैं। कभी विधान परिषद में बसपा सदस्य एवं जोनल कोऑर्डिनेटर रहे सुनील चित्तौड़ अब आजाद समाज पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में पार्टी के विस्तार के पीछे उनकी भूमिका अहम मानी जाती है। वहीं अपनी राजनीतिक पकड़ को मजबूती देने के लिए दलित और मुस्लिम समीकरण पर नगीना सांसद Chandra Shekhar Azad तेजी से काम कर रहे हैं और इस दिशा में अपने जड़े जमाने के लिए राजनीति से जुड़े हर दौर में काफी एक्टिव देखे जा रहे हैं। इसी समीकरण के चलते UP उपचुनाव में Chandra Shekhar Azad को काफी वोट मिले हैं। कथित तौर पर नगीना सांसद Chandra Shekhar Azad की राजनीति अभी भी मुस्लिम वोटों पर टिकी हुई है, लेकिन दलित वोटों को भी जोड़ने की दिशा में वो लगातार काम कर रहे हैं। ऐसे में कथित तौर पर नगीना सांसद की राजनीति को अगर बसपा सुप्रीमो Mayawati बेअसर करना चाहती हैं तो आकाश आनंद को UP की सियासत में एक्टिव करना होगा। आकाश आनंद ही आजाद समाज पार्टी के मुखिया Chandra Shekhar Azad की तरफ जा रहे दलित युवाओं को बसपा की तरफ मोड़ने की कोशिश कर सकते हैं। खासकर पश्चिमी UP में दलित वोटर काफी अहम है और उसे अपने साथ जोड़े रखने के लिए बसपा सुप्रीमो को कई दिशा में काम करना होगा, जिसमें युवा लीडरशिप को आगे लाना होगा और संगठन में युवा नेताओं को जगह देनी होगी। फिलहाल लोकसभा चुनावों के बाद UP उपचुनावों के नतीजों ने पूरी तरह से ये साफ कर दिया है कि बसपा को अपने सियासी समीकरणों पर अब मेहनत करने की जरूरत है और अपने संगठन को मजबूती देने के लिए जमीनी स्तर के मुद्दों के साथ ही एक मजबूत रणनीति के तहत राजनीतिक पिच पर उतरने के लिए गठबंधन की राजनीति पर एक बार फिर से विचार करने की जरूरत है। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में बस इतना ही। इस रिपोर्ट को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट करके हमें जरूर बताएं। साथ ही अगर अभी तक हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।